Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, English का Part 2 देखेंगे। Part 1 के अंदर 10 क्वेश्चंस देखे थे, जिसके अंदर फिल इन the blanks और हमने एंटोनिम्स के जो क्वेश्चंस थे वो देखे थे। Part 2 के अंदर हम सिनोनिम्स के ऊपर जो क्वेश्चंस आए थे आपके और जो एरर वाले क्वेश्चंस हैं वो हम कवर करेंगे। क्वेश्चंस बहुत ही बेसिक लेवल के रहते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस रहते हैं। It is just कि आपको थोड़ा सा अपना दिमाग खुला रखना है English के अंदर, और अगर आप आज से भी थोड़ी सी English की प्रैक्टिस करें तो आप अपने आप को काफ़ी इसके अंदर स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। 20 में से 17 क्वेश्चन, 16 क्वेश्चन, 18 क्वेश्चन, 16 से 18 क्वेश्चन बेसिकली खींच करके अगर आप कर लें अपने, तो आपको एक बहुत अच्छा कॉम्पिटिटिव एज जो है वो पेपर के अंदर आ, मिल जाता है। ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट एक सेगमेंट है English, इसको ज़रूर करिए। प्रीवियस ईयर के सीडीएस के जो क्वेश्चंस होते हैं या यूपीएससी के बाकी के एग्जाम्स में सीएपीएफ, एनडीए वगैरह में जो भी क्वेश्चंस आते हैं, जितने भी एग्जाम्स के अंदर English के, वो ज़रूर प्रैक्टिस करें, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल वो रहेंगे। Okay, so let us quickly start and before going into that, ये MCQ Courses हैं दोस्तों। uh, इसका प्राइस जो है, we have you know price हमने इसके कम कर दिए हैं। It is now around 600 rupees का ये आपको uh, जो कॉम्बो कोर्स है वो अराउंड 600 रुपीज़ का पड़ता है, जिसके अंदर आपको IR, labour law, Social Security, GAP के एमसीक्यूज मिलते हैं विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस। एंड इसके ऊपर भी अभी 50% ऑफ चल रहा है, तो UPSC EPFO अगर आप कोड यूज़ करते हैं 50% फर्दर ऑफ मिल जाता है, तो 300 रुपये में आपको ये कोर्स मिलता है। और PDF फाइल्स भी इस कोर्स के अंदर साथ ही में है, तो अगर आप ये कोर्स लेते हैं तो आपको अलग से PDF फाइल्स भी परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। Okay, so let us quickly start. Nearest in meaning, nearest in meaning basically क्या हो गया आपका, सिनोनिम हो गया। ठीक है, ऑलराइट, सो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, today the newspaper is full of carnage and violence. Okay ji, carnage and violence. Okay, तो वॉयलेंस बेसिकली हिंसा हम समझते हैं, तो कार्नेज बेसिकली क्या होना चाहिए, आइडिया हमें लगाना पड़ेगा। ऑप्शन ए है bloodshed, B lust, C concern and D is satire. तो आंसर इसके अंदर सबसे पहले आपको बता देता हूँ, आंसर इसके अंदर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, वॉयलेंस के साथ देखो लस्ट, कंसर्न और सेटायर सूट कर ही नहीं रहे हैं। ऑप्शंस में मीनिंग्स देखते हैं सबसे पहले हर चीज का। कार्नेज क्या होता है, killing of a large number of people. ठीक है, so when you are killing a large number of people, so उससे क्या होगा, खून खराबा। जब हम बहुत सारे लोगों को मारेंगे तो खून खराबा ही होगा ना, है ना, वॉयलेंस, खून खराबा, किलिंग्स।
That is why the nearest option to it will be option A, that is bloodshed. अब बी क्यों नहीं हो सकता? बी क्या होता है? लस्ट क्या होता है? सेक्सुअल डिजायर को हम बोलते हैं। ओके, सेक्सुअल डिजायर को हम, अ, यहाँ पर लस्ट बोलते हैं। So again carnage which is equal to killing of large number of people is not related to sexual desire. Concern क्या हो गया? मैटर ऑफ इंटरेस्ट या importance, so again can not be done. Satire basically humour का यूज जहां पर हम कहते हैं प्लेज वगैरह के अंदर जो, अ, यूज होता है, तो that is called your satire. So basically B, C और डी कहीं आसपास भी नहीं है कार्नेज के। So that is why answer A जो है वो करेक्ट होगा। ये बहुत सिंपल वर्ड्स हैं। लस्ट एक बहुत कॉमनली यूज्ड वर्ड है, कंसर्न, सेटायर, ब्लडशेड बहुत कॉमनली यूज्ड वर्ड्स हैं। ये कोई ऐसे वर्ड्स नहीं है जो आपको जिसके लिए पूरी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, अ, जो है वो छाननी हो, ऐसी, अ, वर्ड्स नहीं है। बहुत सिंपल से कंसेप्ट हैं, बस थोड़ा सा पेशेंस रख के इनको आंसर करना है। अब देखो दूसरा क्वेश्चन देखो, पहले खुद से समझो। This religious gift that makes man human is still alive in Indian souls. Religious, अब यहाँ पर ना बच्चे, अ, बहुत ज्यादा कंफ्यूज हुए, अ, जो सबसे ज्यादा कंफ्यूज हुए वो ए और बी ऑप्शन के अंदर कंफ्यूज हुए कि इसका आंसर मिस्टिकल होगा या स्पिरिचुअल होगा। ठीक है, मेटाफिजिकल और फिलोसॉफिकल तो फिर भी बच्चों ने बहुत इजीली जो है एलिमिनेट कर दिया था। ठीक है, दो ये सारी की सारी टर्म्स बहुत क्लोज हैं एक दूसरे के साथ। आंसर यहाँ पर आपका होना था ऑप्शन बी। देखो मिस्टिकल क्या होता है, रिलीजियस बेसिकली आप किसी रिलीजन में बिलीव कर रहे हो। मिस्टिकल होने के लिए आपको रिलीजियस होना जरूरी नहीं है। ठीक है, मिस्टिक बेसिकली क्या होता है, अ, जो आपका एक स्पिरिचुअल मिस्ट्री, जो मिस्ट्रीज होती है ना, जैसे हम हर रिलीजन के अंदर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिस्ट्रीज है। You can also say something related to magic और द पावर ऑफ गॉड। ठीक है, power of God, magic, power of God, okay, basically understanding something, going deep into it. तो मिस्टिसिज्म वो डिफरेंट एक कंसेप्ट हो गया। यहां पर बात हो रही है बिलीव इन रिलीजन की, तो स्पिरिचुअलिटी जो है बेसिकली ये भी किस चीज से रिलेट करता है, रिलीजन या रिलीजियस बिलीफ से। तो रिलीजियस के साथ सबसे क्लोज होगा आपका स्पिरिचुअल। अब देखो मेटाफिजिकल तो क्या होता है, ये तो एक फिलोसफी की ब्रांच है जो बेसिकली रियलिटी की, अ, स्टडी करता है। Philosophical basically again something related to knowledge, reality, existence. तो religious is not same as metaphysical और फिलोसॉफिकल, ओके, बट यहाँ पर mi-, uh, mystical और स्पिरिचुअल में आपको कंफ्यूजन हो सकती थी, तो आंसर विल बी स्पिरिचुअल। ये देखो ये कितना आसान क्वेश्चन है। It is difficult for us to imagine how much this safety means to everyone. ठीक है, अब देखो कितने इजी इजी ऑप्शंस है, feel, understand, think, see. Feel, understand, think, see. Answer क्या होगा? आंसर होगा option C. Option A answer क्यों नहीं है? फील का क्या मतलब होता है? फील का मतलब होता है when you can sense something, आप अपनी बॉडी से उसको सेंस कर सकते हो, आप किसी चीज को स्मेल कर सकते हो, आप किसी चीज को टच कर सकते हो, ठीक है, आप किसी चीज को you can listen it, you can taste it, तो वो क्या हो गया, आपका फील हो गया। इमेजिनेशन के अंदर आप स्मेल, टच, हियर, टेस्ट नहीं कर रहे हो। इमेजिनेशन कंप्लीटली एक माइंड का फिनोमिनन है, ठीक है, जिसके अंदर you are imagining things, you are not feeling anything, ठीक है। आप अपने सेंसेस जो आपके नोज, टंग, ईयर्स, आप उसका यूज करके कुछ सेंस नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो अल्टीमेटली फील इसका आंसर नहीं हो सकता। अंडरस्टैंड क्या होता है, समझना, okay, to understand something. Now imagine and understanding is has nothing to take, okay, so understand भी नहीं हो सकता। थिंक इज सोचना, think is you are thinking about something, imagining, okay, so thinking and imagining can be very close. See तो क्या हो गया, देखना कि आप कुछ देख पा रहे हो। सो इमेजिन इज नॉट कि जो आपकी आंखों के सामने है वो आप देख रहे हो, तो अगर वो आपको दिख रहा है, you can see something, that is a sense of feel, तो वो तो आप अपने सेंसेस का यूज कर रहे हो ना। सी तो एक अलग कंसेप्ट हो गया, what is in front of your eyes. Imagination does not require your eyes, आप अपना आंखें बंद करके भी इमेजिन कर सकते हो। सो थिंक इसका मोस्ट क्लोज आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, public services is not, public service is not merely something that occupies the hours you are doing it. जब आप सरकारी नौकरी में जाते हो तो इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि वो आपका समय लेगा, but invades all your life and experience and affects them in one way और the other. But ये आपकी कहीं ना कहीं पर्सनल लाइफ के अंदर भी दाखिल हो जाता है जो पब्लिक सर्विसेज का आपका काम होता है। तो इन्वेड से मोस्ट क्लोज क्या है? ऑप्शन ए है प्रिजर्व्स, बी है डिमोलिशेस, सी है कवर्स एंड डी है स्पॉइल्स। इन्वेजन का मतलब कभी भी नहीं होता कि वो स्पॉइल ही हो रहा है, ठीक है। इन्वेजन का मतलब कभी भी नहीं होगा कि it is getting spoiled. So answer D इसका आंसर नहीं हो सकता। प्रिजर्व का तो मतलब हो गया कि किसी भी तरीके से पब्लिक सर्विस आपके, अ, पर्सनल लाइफ को या आपके लाइफ के बाकी के एक्सपीरियंसेस को इफेक्ट कर ही नहीं रहा। तो इन्वेड और प्रिजर्व तो बिल्कुल ऑपोजिट हो गए। अगर हमसे एंटोनिम यहां पर पूछता तो हम इसका आंसर शायद, अ, ए कर देते, इन्वेड्स का अगर उसने हमसे एंटोनिम पूछा होता, बट अब हमसे क्या पूछा है, सिनोनिम पूछा है, तो ये तो हो नहीं सकता। उसके बाद डिमोलिशेस, डिमोलिशेस अगेन स्पॉइल और डिमोलिशेस काफी क्लोज है कि पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है। We are not talking about कि वो डिस्ट्रॉय कर देता है, हम ये बोल रहे हैं कि कहीं ना कहीं उसका इफेक्ट, उसकी परछाई हमारी बाकी की लाइफ, हमारे पूरी लाइफ, हमारे लाइफ के जो अलग एक्सपीरियंसेस हैं उनके ऊपर, सबके ऊपर आता है, ठीक है। तो डिमोलिशेस भी उसका आंसर नहीं होगा। कवर्स, कवर्स का बेसिकली क्या मतलब हो गया कि देखो आप पब्लिक सर्विस में जा रहे हो तो सिर्फ और सिर्फ आपका वो टाइम नहीं ले रहा, लेकिन वो आपकी बाकी की लाइफ को भी एक तरीके से कवर कर रहा है, ठीक है। सो it that is why यहां पर जो मोस्ट क्लोज बनेगा that will be C, invasion या कवरिंग। ओके, Next question, how was in the early part of 20th century a staunch nationalist of the liberal fold? He was, sorry, he was in the early part of the 20th century a staunch nationalist of liberal fold. तो लिबरल का क्या यहाँ पर मीनिंग होगा? अब ये थोड़ा सा क्वेश्चन इसीलिए थोड़ा डिफिकल्ट लगा होगा कुछ बच्चों को, क्योंकि यहाँ पर जो पहले दो ऑप्शंस हैं वो कहीं ना कहीं बच्चे को लगता है कि यार हमें इसका मीनिंग नहीं पता। बट अगर गेस वर्क भी करना हो तो लिबरल का बहुत इजीली आप इसमें सिनोनिम चूज कर सकते हो, दैट इज टॉलरेंट। ठीक है, liberal is something when you are tolerant. Okay, liberal हो आप, जैसे लिबरल टर्म हम बहुत जनरली यूज करते हैं, my parents are liberal to me. Okay, अब देखो लिबरल क्या हो गया, जहां पर आप एज ए लिबरल पर्सन आप क्या करते हो, दूसरे के बिहेवियर, दूसरे के ओपिनियंस, अगर वो आपके बिहेवियर और आपके ओपिनियन से डिफरेंट भी हैं तब भी आप उनको रिस्पेक्ट करते हो। ठीक है, ऐसा नहीं है कि जो आपका बिहेवियर है आपके ओपिनियंस वाला बंदा है उसको तो आप कह रहे हो हाँ ये ठीक है, जो बाकी के ओपिनियन रखता है, ऑपोजिट ओपिनियन रखता है, उसको आप बोले तो पागल है। ठीक है, तो लिबरल क्या होता है, वो हर के ओपिनियन को रिस्पेक्ट करता है। ओके, अब प्रोफ्यूज का क्या मीनिंग होता है? प्रोफ्यूज का मीनिंग होता है प्लेंटीफुल, बहुत ज्यादा। ठीक है, प्लेंटी, तो ये तो ए और सी तो सेम हो गए, तो प्लेंटीफुल और लिबरल का तो कुछ आपस में लेना देना नहीं है। डॉगमेटिक उल्टा होता है। ठीक है, डॉगमेटिक क्या बोलता है, डॉगमेटिक पर्सन कौन होता है, जिसको ऐसा लगता है कि यार जो मेरा ओपिनियन है ना वही एक फैक्ट है। ठीक है, जो मैं बोल रहा हूं वो फैक्ट है। कितनी बड़ी बात है कि जो मैं बोल रहा हूं वो फैक्ट है और यही सही है। जब आप बोल दो ना कि जो मेरी बात है वो फैक्ट है, तो उसका क्या मतलब हो गया कि जो आप बोल रहे हो सिर्फ वही सही है और दूसरे पर्सन की अगर कोई ऑपोजिट व्यू है तो वो गलत होगा। तो ये तो ऑपोजिट हो गए। तो अगेन अगर मेरे से अब लिबरल का ऑपोजिट पूछा होता तो मैं इसका आंसर डॉगमेटिक कर देता, बट मेरे से क्या पूछा है, नियरेस्ट इन मीनिंग, तो आंसर हो जाएगा टॉलरेंट। ओके, एरर्स वाले क्वेश्चन देखो, इसके अंदर आपको बताना होता है कि एरर कहां पर है। ए बी सी डी आपको चार ऑप्शंस गिवन होते हैं। ठीक है, अब यहां पर देखो क्वेश्चन में स्टेटमेंट पढ़ो, neither the servants nor the clerk has done this, no error, option D. ठीक है, अगर कोई भी एरर नहीं है एबीसी में तो आप आंसर कर दोगे डी। अब ये पहले क्वेश्चन में देखो, neither the servants nor the clerk has done this, no error. Okay, तो अब यहां पर आंसर इसका होगा ऑप्शन डी, क्योंकि सारी स्टेटमेंट्स ठीक हैं। अब फॉर एग्जांपल यहां पर वो हैज की जगह लिख देता हैव, तो ये क्या हो जाता है, ये गलत हो जाता, क्योंकि यहां पर हम सिर्फ एक क्लर्क की बात कर रहे हैं, सिंगुलर पर्सन की बात कर रहे हैं। ओके, सिंगुलर पर्सन की बात कर रहे हैं। अब फॉर एग्जाम्पल अगर इस स्टेटमेंट को वो चेंज कर देता, neither the clerk nor the servants has done this, ठीक है, तो यहाँ पर आप हैज की जगह हैव से इसको रिप्लेस कर देते हैं। ओके, सो सिंपल कंसेप्ट हैं। Second question, the car which went past us when we were driving on the highway must have been doing at least 100 miles an hour. D is option D is no error. Okay, so यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? Again the answer is D. काफी बच्चों ने इसका आंसर सी कर दिया था एन आर को देख करके। देखो अब यहाँ पर क्या होता है ना, वॉवल का कंसेप्ट बहुत गलत होता है कई बच्चों का स्कूल के अंदर कि वॉवल, अ, एन सिर्फ वहां पर लगेगा जहां पर आपका वॉवल है, A E I, A E I O U, ठीक है। But when we are talking about using an, तो हम ये ए ई आई ओ यू की साउंड देखते हैं, ठीक है, हम एग्जैक्टली अल्फाबेट नहीं देखते, हम साउंड देखते हैं। अब आर, आर के अंदर अगर आप देखोगे सो आपको साउंड किसकी आ रही है, आर, ए की साउंड आ रही है, तो that is why an has been used here. और ये कंसेप्ट यूज करके कुछ बच्चों ने इसका आंसर जो है वो डी की जगह सी कर दिया था एंड उनका क्वेश्चन जो है वो गलत हो गया था। Next question, Raju will be back home in an year after his stay abroad and option D is no error. यहाँ पर आपका आंसर होगा option B, in an year will be, uh, wrong. यहाँ पर इन अ ईयर यहाँ पर आना था, ओके, इन अ ईयर यहाँ पर आपका आना था। Next question, I have much work to do, no error. So यहाँ पर भी आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी नो एरर। ये बिल्कुल, अ, करेक्ट जो है एबीसी के अंदर स्टेटमेंट्स हैं। Then psychology did not develop into a science based off careful observation and experimentation until the late 1800s. So psychology did not develop into a science based on यहाँ पर आना चाहिए था and that is why option B will be the wrong, uh, statement और इसीलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, option B. So this is it guys, with this we are done with the English part as well. Okay, and अब हमारे ऑल, uh, सारे पार्ट्स हो चुके हैं। General Science का पार्ट रह गया, uh, 2020 वाले एग्जाम का, वो भी हम कवर अप कर देंगे and then we'll move on to the 2017 paper. Okay, चलिए, so with this we'll end the class guys and see you in the next class. Till then take care and bye.